जंगल के तालाब में एक कच्छुआ रहता था तालाब के किनारे पेर पर रहने वाले उल्लू से उसकी दोस्ती हो गई दोनों दोस्त घंटों तक गपशब करते एक दिन दोनों दोस्त बाते कर रही थे कि एक बाग महां आ पहुँचा बाग को देखकर उल्लू चिल लाया भागो दोस भागो कच्छुआ भागा पर अपनी धीमी चाल के कारण तालाब तक नहीं पहुँच सका बाग ने एक छलांग लगाई और कच्छुए को पंजे से दबोच लिया फिर मुँ में पकड़ लिया उसने सोचा आज तो बढ़िया दावत होगी मगर ये क्या पूरा जोर लगाने पर भी कच्छुए का खोल नहीं तोटा उसने दातों और नाखुनों से कच्छुए को काटने की कोशिश की पर कच्छुए के सक्त खोल पर एक भी खरोंच नहीं आई बाग बौखला कर इधर उधर देखने लगा उल्लू पेड की डाल पर बैठा सब कुछ देख रहा था उसने बाग से कहा बाग भाई कच्छुए का खोल धूप में सूख कर सक्त हो गया है अगर आप कच्छुए को तालाप के पानी में कुछ देर के लिए छोड़ दे तो उसका खोल मुलायम और स्वादेश्ट हो जाएगा बाग ने सोचा उल्लू तो समझदार जानवर है वो ठीक ही कह रहा होगा फिर बाग ये भी नहीं देखना चाहता था कि उसे कुछ मालूम ही नहीं है वो गरच कर बोला तुम मुझे क्या बता रहे हो मैंने तो कई कच्छुए इस तरह मुलायम करके खाए है यह कहकर उसने कच्छुए को उठा कर पानी में फेंक दिया कच्छुआ तेरता हुआ तालाब में गायब हो गया बाग तालाब के किनारे बैठा दावत के सपने देखता रहा संदेश है सूज बूज से कठिन से कठिन समस्या हल हो जाती है